नमस्कार दोस्तों, वेलकम टू मैंच चैनल, मैं हूँ आमिज जाना, थमनिल देखके तो पता लगी गया होगा कि आज मैं करने वाला हूँ ओश्रा मैच फॉर हेडलेम की अन्बॉक्सिंग, और तो ये डबाब ले लेते हैं, और सबसे एक इंपॉर्टेंट इन्फॉमेशन यहां पर जो मैं सर्जिकल ब्लेट ये यूज कर रहा हूँ, है ना, नेसेसरी नहीं है कि आप भी इस ब्लेट का यूज करें, आपके पास में जो कोई भी अन्शाप आपजेट्स हों, आप उसका भी यूज करके बॉक्स को अराम से खोल सकते हैं, ठीक है, मेरा हाथ के पास एक कार्ड भीजा, थेंक्यो का, और बताईएगा वीडियो आपको कैसा लगा, है ना, अच्छा लगा होगा, तो लाइक कीजिएगा, कोई भी डाउट्स हो, तो कॉमेंट करना ना भूलें, प्लस, अगर आप चैनल पे नए हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही, बैल आइकन को प्रेस कर दीजेगा, वीडियो के अपडेट सबसे पहले पाने के लिए, तो ये बॉक्स आप देख सकते हैं, बहुत ही, मतलब पैकिंग इसकी कितनी शानदा रहे हैं यह आपे, यह पीछे में प्राइसिंग है, प्राइसिंग जो है, यह आपको प्लास् और ये हट गया, ठीक है, अब करते हैं बॉक्स को ओपन, अब डबा देखके तो बहुत मज़ा आ रहा है, लाइट देखते हैं कितनी अच्छी हो सकती है, और ये डबे को खोल लिया, तो सबसे पहले आपको यहाँ पे देख सकते हैं, ओर इंग दिख रहा होगा आपको दो रेड कलर का है ना, और एक जिप टाई है, एक नहीं है, दो है, उसके बाद में है, मैन्वल, जो की बॉक्स में मिला हुआ है, उसके बाद नीचे में आप देख पा रहे होंगे नीचे, सर्टिफिकेशन स्लिप है, कि भाई ये टेस्टेड है, प्रोड़क्ट ठीक है, कोई ये छोटा सा कंवर्टर ब्लास्टर, आप जो बोल सकते हैं, खैर इसको ब्लास्टर नहीं बोलेंगे, इसको हम कंट्रोलर भी बोल सकते हों, और डॉय के पीछ लगा हूँ है, फैन, और सबसे टॉप में आप जो देख रही है, बल्ब है, ये है लो बीम, बोच साइड में और नीचे वाला जो है, वो है high beam, ठीक है, तो इसको कर देते बंद, और ये दोनों bulb होने वाले हैं same, ठीक है, यहाँ पे कोई फरक नहीं है, और ये मैं बताना चाहूंगा आपको, आपने डबे में भी देखा होगा, ये जो bulb है, वो है H4 LED, ना कि HS1, ठीक है, H4 रही है, तो आशा करता हूँ, वीडियो आपको पसंद आया होगा, मिलते हैं आपन नेक्स वीडियो में, थैंक ये ओ,